पता है ना कि अब किसान है तो इतना बर्बाद काहे होगा?
अरे देखो डेली बुला रहा है यार कैसे काम होगा?
मेहनत किए हैं मेहनत की।
तो मिट्टी से धान को अलग कर रहे हैं, कितना दो किलो धान अलग कर चुके हैं। क्या नाम है आपका?
प्रिंस कुमार
और कहाँ तक क्वालिफिकेशंस क्या है आपकी? कहाँ तक शिक्षा प्राप्त की है?
ग्रेजुएशन किए हैं पॉलिटिकल साइंस से
और आगे क्या करना चाहते हैं?
एग्रीकल्चर से।
और इंटरमीडिएट साइंस से था।
और किसान फैमिली से हैं तो किसानी से जुड़े हुए हैं।
आगे वही
और काफ़ी मेहनत का काम है, कर भी रहे हैं।
हाँ।
हमारे पंजाब, हरियाणा के किसान बड़े बड़े किसान हैं, वो अपने एमएसपी के लिए आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन आप देख सकते हैं Jharkhand के किसान की क्या हालत है। उबड़ खाबड़ ज़मीन है, सिंचाई की सुविधा नहीं है, सरकार की उदासीनता है। किसी तरह से यदि हम लोग धान उपजाते भी हैं तो बहुत मुश्किल होती है, हम लोगों के पास स्टोरेज नहीं है और सरकार भी खरीदने में काफ़ी समस्या हो, होती है। हालाँकि इस साल कुछ हम लोगों ने धान एमएसपी पर बेचा है और फिर भी काफ़ी मुश्किल है यहाँ पर खेती करना। आवारा पशु घूमते हैं हमारे यहाँ। पहाड़ी इलाका है, पानी की बहुत कमी है, पीने की पानी की कमी होती है तो हम खेत में पटवन कहाँ से करें? कोई नहर नहीं है, कोई नदी नहीं है, नदी है लेकिन सूख जाती बरसाती नदी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे युवा किसान है, प्रगतिशील, फिर भी जज्बा है कि कुछ करना है खेती के क्षेत्र में। और अन्नदाता, इसी को कहते हैं अन्नदाता, एक एक दाना देखिए किस प्रकार से इकट्ठा कर रहे हैं। तो क्या लगता है आपको सरकार क्या करना चाहिए ताकि किसानों को कुछ फ़ायदा हो और अच्छी खेती हो Jharkhand में? बताइए कुछ।
सिंचाई वगैरह का सुविधा दे जिससे कि जैसे इधर खेती होता है तो खाली धाने हो पाता है।
धान हो पाता है एक सीजन, हाँ।
बस एक ही सीजन। तब सिंचाई वगैरह का सुविधा हो हल्का जानवरों पे पाबंदी लगे तो तो फिर खेती
तो खेती हो सकती है, हो सकता है सब कुछ हो सकता है, यहाँ भी सब कुछ खेती हो सकती है। नई टेक्निक हो, ट्रेनिंग मिले किसानों को और सिंचाई हो, प्रशिक्षण मिले, अच्छे बीज और खाद समय पर मिल जाए।
हाँ प्रशिक्षण प्रशिक्षण ज़रूरी है।
और अलॉटमेंट तो ज़रूर होता है सरकार के द्वारा, लेकिन पहुंच नहीं पाता है। साथ ही किसान खरीदे धान गेहूँ तो
अलॉटमेंट तो होता है लेकिन सरकार से यही दरख्वास्त है कि कड़ी नज़र रखे कि प्रॉब्लम कहाँ कहाँ से आ रहा है।
हाँ कहाँ से प्रॉब्लम है, पहुँच पा रहा है कि नहीं अंतिम व्यक्ति तक। और बगल में देखिए हम लोग का कुआँ है, बहुत पुराना। कितना पुराना कुआँ होगा ये?
ये लगभग डेढ़ सौ साल पुराना।
डेढ़ सौ साल पुराना कुआँ दिखा देते हैं। कुएं की स्थिति, पूरे गांव के लोग इससे पानी पीते हैं। काफ़ी जिंदा कुआं है ये, लेयर अच्छा है पानी का, हालांकि कुछ क्षतिग्रस्त हो चुका है, इसको कुछ मरम्मत की ज़रूरत है। डेढ़ सौ साल, दो डेढ़ सौ से दो सौ साल पुराना कुआं हमारे पूर्वजों के बनाया हुआ, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ इसमें, काफ़ी ठीक ठाक है ये। पानी भी बहुत मीठा होता है और गर्मी में भी पानी समाप्त नहीं होता इसका।
मिट्टी से धान को अलग कर रहे हैं।
तो काफ़ी मेहनत का काम है ये, कैसे कर पा रहे हैं? कितना धान निकल रहा है मिट्टी से?
वही लगभग है दो तीन के जी धान है तो सूती का कपड़ा है, उसको यहाँ ऐसे चिपकाते हैं, उसके बाद ऐसे झाड़ देते हैं।
कैसे करते हैं इसको? कैसे करते हैं? और।